नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज शर्मा आपके अपने परिवार Rojgar with Ankit में प्यारे दोस्त आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं और प्यारे बच्चे आशा करता हूं कि आप बहुत अच्छे होंगे, सभी लोग जबरदस्त होंगे। सभी प्यारे बच्चों को शाम की राम राम बच्चों। तो कैसे हैं सभी प्यारे बच्चे? जय श्री राम, जय भीम भाई, जय भीम। प्यारे बच्चे Pawan, Meetha Lal Meena, all super class, Manoj, Sumit, Vikas Sharma, Mithilesh, Bittu, Omkar Dubey, तो सभी प्यारे बच्चों को मेरा प्रणाम। बेटा एक बार क्लास को सब लोग लाइक व शेयर कर देंगे और बहुत अच्छे से देखो क्लास में बहुत ही सुंदर, सरल और सुबोध क्वेश्चन होंगे, है ना, बिल्कुल जिनको आपने पढ़ रखा है पहले भी, है ना, बिल्कुल घबराना नहीं है। तो प्यारे बच्चे सभी को नमस्ते, सभी को बहुत बहुत सारा प्यार, वेरी गुड। चलिएगा तो चलते हैं क्लास की तरफ, ज्यादा समय नहीं लेंगे। बेटा आज हमारा विलोम शब्द का टॉपिक है जिसके हम टॉप 50 क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं और आप सब लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कि प्यारे बच्चे विलोम का मतलब होता है उसका उल्टा अर्थ। जैसे मान लीजिए कि कोई भी हमारी इस प्रकृति पे कोई भी शब्द है तो बेटा उसका विपरीत शब्द जरूर, अर्थ जरूर बना है, है ना, उसका विपरीत, उसका उल्टा शब्द जरूर बना है, ये भी आप अच्छे से जानते हैं, नहीं जानते हैं? बिल्कुल। तो प्यारे दोस्त आइएगा, पहला क्वेश्चन आपके सामने आज की क्लास का ये आता हुआ, सभी प्यारे बच्चे आंसर करेंगे बहुत अच्छे से। प्रणाम भाई, प्रणाम सभी को। एक बार सब लोग जुड़ जाएंगे क्लास से और अच्छे से सभी प्यारे बच्चे अपने क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा कि अल्पज्ञ, बेटा अल्प का मतलब होता है कम और ज्ञ का मतलब होता है ज्ञान, जिसे कम ज्ञान होता है, है ना, उसे अल्पज्ञ कहते हैं। और जिसे बहुत सारा ज्ञान है बेटा उसे क्या बोलेंगे आप लोग? तो सब लोग बताइएगा, अवज्ञ कहेंगे, कृतज्ञ कहेंगे, सर्वज्ञ कहेंगे, अभिज्ञ कहेंगे। सब लोग आंसर करिए बेटा जल्दी से। बेटा पवन यादव, पोल से कुछ नहीं होता, पोल आपके अंदर स्वयं है। यदि आप अपने दिल के अंदर झांकेंगे तो आपको दिखेगा कि मेरे अंदर पोल छुपा हुआ है, ठीक है। पोल वो लोग लगाते हैं बेटा जिनमें जिंदगी जीने का जिनका खूबसूरत मकसद नहीं होता, ठीक है, जो दूसरे की नकल करना चाहते हैं, बिल्कुल, है ना। मैं तो यही कहूंगा, तो पोल के पक्ष में तो मैं नहीं हूं। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, जल्दी से आप लोग आंसर करिए, ठीक है। तो प्यारे बच्चे आप क्या कहेंगे बताइए बेटा। अल्पज्ञ का विलोम होता है बेटा सर्वज्ञ, ऑप्शन नंबर सी, है ना, बिल्कुल राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी होगा बेटा। अवज्ञ, कृतज्ञ का विलोम आपको पता है प्यारे बच्चे क्या होता है, कृतघ्न होता है, ठीक है बेटा, क्या होता है, कृतघ्न होता है, आपको अच्छे से पता है। अभिज्ञ का विलोम प्यारे बच्चे क्या होता है, अग्ग, या प्यारे बच्चे आप इसका अनभिज्ञ, मैंने आपको अच्छे से पढ़ाया है क्लास में भी, तो आपको अच्छे से याद होगा बेटा, उसे अनभिज्ञ या अभिज्ञ कहते हैं, ठीक है, वेरी गुड। तो सब लोग अच्छे से आंसर करेंगे, बहुत सुंदर। हाँ भाई।
चलिए क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने ये आता हुआ, उदय का विलोम क्या होगा बेटा बताइए। उदय शब्द का विलोम शब्द छांटिएगा। उदय, जब सूर्य सुबह निकलता है तो बेटा आपको पता है हमारी चार दिशाएं होती हैं, उत्तर होता है, पूरब होता है, पश्चिम होता है बच्चे, है ना, और मेरे बच्चे दक्षिण होता है। तो सूर्य जो उदय होता है बेटा वो किधर होता है? पूर्व दिशा में होता है, है ना, और छिपता किधर है बेटा? वो हमारा पश्चिम दिशा में आकर के छिप जाता है, ठीक है ना। तो उदय का मतलब है निकलना, उदय का मतलब होता है बेटा निकलना, है ना, बिल्कुल। और इसका मतलब छिपता है तो वो क्या हो जाएगा? अस्त हो जाएगा, ठीक है मेरे प्यारे दोस्त। तो बताइएगा लाल होगा, भाषित होगा, बलिष्ठ होगा या अस्त होगा? सब प्यारे बच्चों का आंसर आना चाहिए। खुशबू यादव वेस्ट में छिपता है, बिल्कुल सही बात है, बहुत बढ़िया, सभी लोग आंसर करेंगे। महाकाल जय श्री राम, जल्दी से बताइए सब लोग। तो प्यारे दोस्त आपका आंसर होता है ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल राइट, ठीक है ना मेरे बच्चे। लाल, लाल का विलोम आपको पता है हरा होता है, कहते हैं लाल और हरे का मेल होता है, कॉम्बिनेशन अपने आप में, है ना बेटा। भाषित नहीं, बलिष्ठ नहीं, ऑप्शन नंबर डी आपको लॉक करना है और आगे बढ़ जाना है, ठीक है ना। वेरी गुड, जय भीम भाई, जय भीम। जल्दी से आगे आंसर आएंगे क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। अवनी शब्द का विलोम क्या होगा बताइए बेटा। मैंने आपको बताया था बेटा, पोल लगा हुआ ही नहीं है तो धनंजय आएगा कैसे? ऊपर से भगवान जी थोड़ी डालेंगे उसे। बताइए बेटा जल्दी से, अवनी का विलोम क्या होता है? अवनी। तो प्यारे बच्चे आपको एक बात बता देता हूं, वर्तनी की दृष्टि से भी अवनी आपको इस तरह से लिखा मिले तब भी आपको सही बताना है, और अवनी आपको प्यारे बच्चे आपको ऐसे बड़ी की मात्रा मिल जाए तब भी आपको अवनी सही बताना है। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है बेटा, इसका विलोम होता है अंबर। क्या होता है प्यारे बच्चे? इसका विलोम आपको पता है अंबर होता है, ठीक है ना, अवनी का अंबर। तो प्यारे दोस्त आंसर नंबर धरा बेटा नहीं, अग्नि नहीं, तरणी नहीं, प्यारे बच्चे ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट होता है, अंबर। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा आंसर आया है सभी प्यारे बच्चों का, बहुत सुंदर, जबरदस्त, वेरी गुड। चले क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपके सामने आता है अब। चलिए बच्चे क्वेश्चन नंबर चार बेटा, कौटिल्य का विलोम शब्द बताइए। कौटिल्य का मैंने आपको पढ़ाया है, बहुत बार बताया है। कौटिल्य जो चाणक्य की नीति होती है, बहुत तेज होता है दिमाग से, तीव्र एकदम सोचता है बहुत तेजी से, है ना, वो कौटिल्य है। और जो बड़ा सुस्ती से सोचे और डिस्कस करे ना करे, उसे क्या कहेंगे प्यारे बच्चे? उसे आर्तव कहोगे? नहीं। उसे मृदुलता कहोगे? नहीं। उसे मार्दव कहोगे? नहीं। याद रखना उसे कहते हैं आर्जव। ये आंसर मैंने बताया है, अजनबी का कोई ठिकाना नहीं होता बेटा, अजनबी का ठिकाना आर्जव के पास तो है, ठीक है। तो प्यारे बच्चे ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा यहां बिल्कुल राइट आंसर, जिसको आप लॉक करेंगे, ठीक है, बिल्कुल। अवतार बैच का सिलेबस कब तक पूरा होगा? सिलेबस के बारे में बेटा वो बच्चे ध्यान देते हैं जो अपना मकसद नहीं बनाए रखते, है ना। जब वरना जो पढ़ने वाले बच्चे होते हैं उन्हें सिलेबस से कोई मतलब नहीं होता, उन्हें ये मतलब होता है कि मुझे तैयारी कैसे अच्छे से करनी है अपनी, है ना, बिल्कुल।
ठीक है मेरे बच्चे, तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट होता है। क्वेश्चन नंबर पांच आ गया ये क्रश। क्रश का मतलब क्या होता है बेटा, कोई बच्चा बताएगा क्या? क्रश का मतलब क्या होता है बेटा? क्रश का मतलब होता है कमजोर। तुमने देखा होगा ना, तुमने कहा होगा अरे यार बच्चा बड़ा कमजोर है ये, है ना, रोटी तो खाता है लेकिन इसमें शरीर में जान ही नहीं है, ताकत इसके अंदर नहीं है बिल्कुल भी, तो मेरे बच्चे उसे कमजोर कहा जाता है। और कृश का विलोम होता है जो ताकतवर, कमजोर का विलोम कौन होगा? शक्तिशाली है, जिसके अंदर हष्ट पुष्ट है, बॉडी अच्छी खासी है, मजबूत है। ठीक है मेरे बच्चे, तो ऑप्शन नंबर क्या होगा बेटा? केस नहीं, भव नहीं, विटप नहीं। ऑप्शन नंबर आएगा आपका डी यहां पर राइट, बिल्कुल डी ऑप्शन आपको लॉक करना है। ठीक है ना, याद रखना बहुत अच्छे से सारे क्वेश्चन परीक्षा की दृष्टि से बच्चों यदि मैं कहूं तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, याद रखना अच्छे से। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आ गया बेटा छह, एकल। एकल शब्द का विलोम शब्द बताओ क्या होगा? एकल। भाई एकल का मतलब एकदम याद आ जाना चाहिए कि एकल का मतलब तो सर एक ही होगा और तो कुछ हो ही नहीं सकता। तो प्यारे बच्चे एकदम आपके दिमाग में क्वेश्चन बनना चाहिए, भाई एकल तो एक के लिए बोल दिया और हम बहुत सारे लोग इकट्ठे होकर जाएंगे तो बेटा उसे बहुल कहेंगे या नहीं मानते, अकेला कहोगे, उपयुक्त कहोगे, पर्याप्त कहोगे? तो बेटा नहीं, पर्याप्त तो कभी नहीं कह सकते आप उसे, उपयुक्त कभी नहीं कह सकते, उपयुक्त है ना, अकेला तो है ही बेटा एकल। इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए यहां पर आपका राइट होता है, बहुल कहते हैं ना, बिल्कुल एकल नहीं सर हम बहुल हैं, हम बहुत सारे लोग हैं, परेशान नहीं होना है, है ना, बिल्कुल। चलिए क्वेश्चन नंबर मेरे बच्चे आपके सामने आता है अध। अध का मतलब होता है बेटा आधा, ठीक है, अध का मतलब होता है बच्चों यदि मैं आपसे कहूं हिंदी में आधा, ठीक है ना, तो इसके लिए आप पूरा मुझे बताएंगे जल्दी से इसका अर्थ क्या होता है। बेटा खत्म नहीं, खत्म या समाप्ति या अंत का तो मतलब ही नहीं बना बेटा। रति, रति तो प्रेम को बोला जाता है, होता ही नहीं है, ठीक है। समाप्त आप कह नहीं सकते, अंत समाप्ति खत्म। बेटा इसका जो होगा अर्ध का विलोम होता है पूर्ण, पूरा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका जो यहां पर होगा ए वाला बिल्कुल राइट होगा मेरे प्यारे दोस्त, ए ऑप्शन। क्लियर है ना? वेरी गुड, बहुत सुंदर आंसर सभी का मिल रहा है, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने ये आ गया, अग्रज। अग्रज का मतलब होता है, अग्र का मतलब होता है आगे, जय माने जन्मा हुआ, जिसका जन्म आगे हुआ है, पहले हुआ है, वो अग्रज है। और जिसका जन्म पीछे होगा बेटा उसके लिए आप क्या बोलेंगे बताइए? आप भी कहते हैं सर मेरा भाई अनुज है, ये मेरा अनुज है, मतलब मेरा छोटा भाई है, मेरे बाद में जन्म हुआ है इसका, है ना। तो प्यारे बच्चे आप क्या बताएंगे? अग्रज का विलोम आपको बताना है बेटा, सूक्ष्म नहीं, नहीं बताएंगे सूक्ष्म, छोटा बड़ा नहीं बताएंगे, लघु दीर्घ नहीं बताएंगे। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होता है, ए वाला, ठीक है। और प्यारे बच्चे आप लोग जानते हैं कैसे, जैसे आप रोज शाम को सात बजे भाटी अंकित भाटी सर के साथ बच्चों प्रैक्टिस सेट लगाते हैं, तो उसमें आपने क्वेश्चन से अनुमान भी लगा लिया होगा कि क्वेश्चन का लेवल कैसा पूछा जाता है ना। एक दो क्वेश्चन ग्रामर से हो तो उसकी बात तो देखो अलग है, लेकिन बच्चों यदि मैं कहूं कि <coughs> विलोम या पर्यायवाची बहुत डिफिकल्ट होते हैं, कब बहुत टफ पूछे जाते हैं, बहुत कठिन पूछे जाते हैं, तो ऐसा कभी नहीं है, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर नौ प्यारे बच्चे आपके सामने आ गया। सब लोग बताइए, निम्नलिखित में से अमृत का पर्यायवाची सॉरी विलोम क्या होगा? अमृत। अब अमृत कौन पीते थे बेटा? अमृत पीते थे देवता, अमृत पीते थे देवता, है ना। और इसका जो विलोम होता है बच्चों, विलोम क्या बताएंगे आप लोग, जिसे मेरे प्यारे बच्चे असुर पीते थे, असुर, ठीक है ना, असुर। और देवता को बोला जाता है बेटा शुर, ठीक है ना। इसको पीते थे असुर। असुर किसको पीते थे भैया? वो तो जहरी पीते थे, उनको तो अमृत कभी मयस्सर होता नहीं था, अमृत कभी मिलता ही नहीं था। तो प्यारे बच्चों ऑप्शन नंबर आपके सामने डी होता है यहाँ बिल्कुल राइट आंसर। अमर या बेटा मृत्यु या विश्व नहीं बताएंगे आप लोग, ठीक है। एक दूसरे के विलोम होते हैं, ये अपने आप में पूछ लिया जाता है। आगे क्वेश्चन है भी ये क्वेश्चन, ठीक है मेरे बच्चे, हाँ ठीक है बेटा बिल्कुल। तो प्यारे बच्चे आप लोग अच्छे से समझते हैं, अच्छे से जानते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर आ गया बेटा अनुरूप। अनुरूप का विलोम बताइए बेटा क्या होगा। अब जैसे ये कह रहा है, इसने आंसर क्या है, सारे शब्दों को बिगाड़ कर रख दिया, इसने पीछे रूप सबके आगे लगा, पीछे लगा दिया, लेकिन इसे पताना है, पूछना हमसे राइट आंसर ही होगा अनुरूप। तो बेटा एक बात आपको याद रखनी है, देखो अनु का विलोम क्या होता है, प्रति होता है, ठीक है, है ना। तो बच्चों जिसके आगे प्रति आपको लगा मिल जाए परीक्षा में, वही आप ठोक देना, टेंशन बिल्कुल मत लेना। तो बेटा विरूप नहीं कहेंगे, अपरूप नहीं कहेंगे, व्यतिरूप नहीं कहेंगे। ऑप्शन नंबर बी आपको लॉक करना है परीक्षा की दृष्टि से, ठीक है। प्रतिरूप, जैसे आपने कहा अनुकूल, अनुकूल यह एक चीज मेरे अनुकूल है, अरे भैया मेरे अनुकूल नहीं है, मेरे प्रतिकूल है, मेरे विपरीत है, ठीक है, याद रखना। क्वेश्चन नंबर मेरे बच्चे ग्यारह, अर्जन। अर्जन शब्द का विलोम है क्या है? अर्जन शब्द का विलोम एक बार सब लोग बताइएगा, अच्छे से आंसर दीजिएगा। हाँ सभी प्यारे बच्चे बताएंगे। अर्जन का विलोम, अर्जन का मतलब होता है किसी चीज को इकट्ठा करना, ठीक है। तो उसके लिए आपसे पूछा है बेटा अर्जित नहीं, ठीक है बेटा, अर्जित नहीं, ठीक है, अर्जित या सर्जित इसका नहीं होगा बेटा, अमृत का विष नहीं होगा, अर्थ का अनर्थ नहीं होगा, ठीक है ना। एक ही आंसर मिलता है आपको, अर्जन का विलोम व्ययन होता है। क्या होता है बेटा? व्ययन। ऑप्शन नंबर बी आपका यहां पर बिल्कुल राइट हो जाएगा, इसको आप लॉक कर देंगे।
ठीक है मेरे प्यारे बच्चे, बहुत बढ़िया। कुछ बच्चे डी भी लगा रहे हैं, बेटा डी क्यों लगाओगे? अर्थ, अनर्थ का बेटा क्या होता है? अर्थ होता है, ठीक है। तो डी आंसर कैसे लगा दोगे आप लोग? गलत कर दोगे, ठीक है ना। वेयर ऑप्शन नंबर बी। अमृत का विष आप पीकर ही आए हैं। अमृत, अमर का शब्द, अमर शब्द का विलोम बताइए। हाँ, अमर, अमर किसे कहते हैं? जो कभी ना मरे, जो अमर है। हाँ पवन यादव, व्ययन मतलब खर्च करना, जो आपके पास पैसा है उसको आपने खर्च कर दिया, ठीक है ना। फ्यूचर फौजी बेटा वही विकल्प बताया जाएगा जो विकल्प बताने लायक है, जिसका कोई अर्थ नहीं बनता, जो आपको बना बिगाड़ करके शब्द दिया उसका अर्थ क्या आप जानेंगे, ठीक है। बिगड़ा हुआ शब्द का कोई अर्थ थोड़ी होता है, हर शब्द सार्थक नहीं होता है मेरे दोस्त। अमर का विलोम बताइए बेटा क्या होता है? मृतक, मृतक, मृत्यु, मरण, मृत्यु। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सब लोग बताइए। हम्म, तो बेटा मृतक जो मर चुका है और जो जीवित है, ठीक है बेटा, जीवन मरण, जीवन मृत्यु, ये आपस में एक दूसरे के विलोम है, जीवन मरण है ना बेटा। लेकिन ऑप्शन नंबर जो ऑप्शन यहाँ पर आपका डी वाला है, डी वाला, ये बिल्कुल राइट है। अमर का विलोम होता है बेटा मृत्यु, मृत्यु मत बता देना, ठीक है। जीवन मरण, जीवित जीवन का मृत्यु भी हो सकता है, लेकिन बेटा इसके लिए ऑप्शन आपको डी वाला लगाना है, गलत मत करना, ठीक है। वेरी गुड, बिल्कुल। कहते हैं यार अभी तो जीवित है, अभी कहां मरा है? अरे भैया जीवित नहीं है, मृतक है ये, ये बॉडी जीवित नहीं है, इसमें सांस ही नहीं है, मृत मृतक बॉडी है, मरी हुई है, ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर तेरह, इनमें से अश्लील शब्द का विलोम क्या होगा बताइए। बेटा अमर का मृत्यु ही होता है, याद रखना, ठीक है। अमर जो कभी ना मरे, मृत्यु जो मरा हुआ है, ठीक है। अश्लील कहते हैं यार, अश्लील, अश्लील वो हरकतें होती है जो गलत होती है, गंदी हरकतें होती है। अरे यार बड़ी अश्लील हरकतें करता है वो व्यक्ति, जरूर वो कानून की नजर में अपराधी है, ठीक है ना। तो प्यारे बच्चे कुशलील कहेंगे नहीं, विशील कहेंगे नहीं, दुशील कहेंगे नहीं, इसे बेटा शलील कहेंगे। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट होता है, ऑप्शन नंबर ए वाला, ठीक है बेटा, ए आंसर आपका बिल्कुल राइट होगा, ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है। वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर चौदह, अनुरक्त का विलोम बताइए बेटा। अनुरक्त, अनुरक्त शब्द का विलोम क्या होगा बताइए सब प्यारे बच्चे एक बार। अनुरक्त का, अनुरक्ति होता तो बेटा इसका विरक्ति हो जाता, ठीक है। अर्थ का होता तो बेटा इसका अनर्थ हो जाता, लेकिन प्यारे बच्चे अब तो आपको एक ही आंसर बच गया, अनुरक्त का विलोम हो जाएगा बेटा विरक्त।
ठीक है, अनुरक्त का विलोम क्या हो जाएगा? विरक्त हो जाएगा, याद रखना अच्छे से। और प्यारे बच्चे एक बात मैं आपको बताकर आया हूं, यदि कोई शब्द तद्भव दिया हुआ है, यदि कोई शब्द तद्भव है तो उसका विलोम भी तद्भव ही बताना, याद रखना बेटा, ये चीजें ध्यान रखनी होती है हमें, ठीक है। यदि कोई शब्द आपको तत्सम दिया हुआ है, तत्सम, ठीक है बेटा, तत्सम, तो आपका उसका तत्सम ही क्या बताएंगे, तत्सम ही उसका विलोम बताना बेटा, तद्भव मत बता देना। जैसे मैं आपको बताता हूं, यदि रात दिया है तो उसका दिन ही बताना, यदि रात्रि दिया है तो प्यारे बच्चे उसका आपको दिवा ही बताना है, दिवा या दिवस ही बताना, ठीक है, वरना आप गलत कर देंगे, गलत की तरफ चले जाएंगे, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर डी लॉक करिए। क्वेश्चन नंबर मेरे बच्चे आपके सामने पंद्रह, लंबी योग साधना से उसका ओजस्वी चेहरा देखते ही बनता है, बनता था। बताइए, ओजस्वी, ओज समझते? ओज का मतलब क्या होता है? ओज का मतलब होता है बेटा जिसके चेहरे पर तेज दिखता है, बाकी दिखता है कि शक्तिशाली ताकतवर आदमी है यार, है ना, ओज, बिल्कुल। तो बताइए बच्चे क्या बनता था, बोलेंगे सभी प्यारे बच्चे, ठीक है बेटा। कामुक नहीं, शोकाकुल नहीं, मलिन नहीं, कांतिहीन मतलब एकदम नर्वस सा, ठीक है ना, बिल्कुल ठीक है मेरे बच्चों। ऑप्शन नंबर आपका जो हो जाएगा ए यहां पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। जैसे बच्चों ओजस्वी का अभी कभी आपको निस्तेज भी विकल्प मिल जाए तो प्यारे बच्चे याद रखना, लगा देना, ठीक है। कांतिहीन या निस्तेज दोनों इसके आंसर होते हैं, याद रखना अच्छे से। वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर मेरे प्यारे बच्चे आपके सामने आता है सोलह। अपशकुन, मान लीजिए आप घर से निकलकर जा रहे हैं और किसी व्यक्ति ने छींक दिया तो आप क्या कहते हैं, अरे यार अपशकुन हो गया, यार अपशकुन हो गया, काम बनेगा ही नहीं, काम बिगड़ गया, है ना, किसी ने छींक मार दी। और बेटा उसका शगुन बनना है, मान लीजिए आप जा रहे हैं और कोई आपको कोई भरी हुई थाली मिल जाती है तो आप कहते हैं यार तो यार शगुन बन गया, आप पेपर बढ़िया जाएगा, ठीक है ना। तो प्यारे बच्चे पावन नहीं, पुण्य पाप नहीं बेटा, ठीक है। शकुन, अपशकुन का विलोम बेटा क्या हो जाएगा, अशकुन नहीं अपशकुन। ए का मतलब तो बेटा बिना होता है, ए का मतलब बिना, ठीक है, ए का मतलब उस चीज के बिना, जिस किसके बिना, अपशकुन के बिना, ठीक है ना। तो ए जहां भी लगा मिल जाए उसका मतलब भी बेटा बिना ही होता है, नहीं होता है। तो आपको शकुन बताना है, ए तो यहां पहले ही लगा हुआ आया है। क्वेश्चन नंबर बेटा सत्रह, अर्वाचीन का विलोम सब लोग बताएंगे। और अर्वाचीन का मतलब आप जानते हैं क्या होता है बच्चों, नवीन होता है, है ना बेटा, नया होता है यदि इसके पर्याय गिने, ठीक है ना, नूतन होता है, ठीक है बेटा, जिसका आप पुरातन बताते हैं, पुरातन, ठीक है ना। तो सब लोग बताएंगे।
अर्वाचीन का विलोम क्या होता है बच्चों, सब लोग बताइए। तो बेटा अर्वाचीन का विलोम होता है प्राचीन, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर ए आपको यहां पर याद रखना है, ठीक है। अद्यतन या अधुनातन या सनातन। सनातन तो बेटा हमेशा के लिए, हमेशा से जो बना चीज बनी आ रही है उसको कोई मिटा ही नहीं सकता, सनातन तो वो है, ठीक है ना। अभिज्ञ का विलोम बताइए बेटा क्या होगा? तग, प्रज्ञ, चतुर या अग? सब लोग बताइए एक बार, सभी प्यारे बच्चों का आंसर आना चाहिए एक बार जबरदस्त अंदाज में। बेटा आज थोड़ी तबीयत नाशाद और निषेध है, इसलिए आपको लग रहा होगा कि कुछ डायलॉग नहीं मार पा रहा हूं, है ना। तो बच्चे क्या है कि थोड़ा सर्दी खांसी जुकाम ज्यादा है, तो इसलिए थोड़ा तबीयत बढ़िया नहीं है, मतलब कहने का मतलब ये है। तो बेटा अभिज्ञ का विलोम बताइए क्या होता है? अभिज्ञ, अभिज्ञ उसे बोलते हैं बेटा जिसे बहुत ज्यादा ज्ञान होता है, ठीक है ना, बिल्कुल क्लियर मेरे बच्चे। और इसका विलोम क्या हो जाएगा बेटा? अज्ञ हो जाएगा, अज्ञ, ठीक है। और प्यारे बच्चे अज्ञ ना मिल करके कभी आपको अनभिज्ञ मिल जाए, भैया ये जानकार नहीं है, अनभिज्ञ उस चीज से, तो बेटा ये भी इसका राइट आंसर होता है। तो प्यारे बच्चों आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए यहां पर क्या हो जाएगा? लॉक हो जाएगा बेटा, लॉक, है ना। तज्ञ या प्रज्ञ या चतुर मत बताना, है ना, चतुर चालाक होशियार नहीं बताना, गलत कर देंगे वरना। क्वेश्चन नंबर मेरे परे बच्चे अथ, अथ का विलोम, अथ, अथ का मतलब बताऊं तो अथ का मतलब होता है बेटा किसी काम की शुरुआत करते हैं हम लोग, ठीक है ना। आपने देखा होगा किसी काम का श्री गणेश करना, ठीक है मेरे बच्चे, किसी काम का आरंभ, आरंभ करना, आरंभ है ना बेटा, किसी काम को प्रारंभ करना, ठीक है बच्चों, बिल्कुल। तो ये प्यारे बच्चे सब एक दूसरे के क्या हो रहे हैं, पर्याय टाइप हो रहे हैं, बिल्कुल। तो आपसे पूछा गया अथ का विलोम, तो अथ का विलोम क्या हो जाएगा बेटा? इति हो जाएगा। जैसे आप श्री गणेश का क्या लगाते हैं, इति श्री लगाते हैं, ऐसे ही आपको ये भी याद रखना है, ठीक है ना, बिल्कुल। ऐसे ही बेटा एक शब्द होता है आदि, आदि, आदि का विलोम क्या होता है, है ना। आदि का मतलब है अभी और भी है, ठीक है ना। इति का मतलब होता है समाप्ति, खत्म, अंत बेटा, है ना। तो आदि का विलोम आपको या तो अंत मिलेगा या प्यारे बच्चे आपको अनादि मिलेगा। तो जो भी विकल्प आपको मिल जाए वो आप लगा सकते हैं पेपर में, ठीक है ना, वेरी गुड। हम्म, अच्छे से याद रखना। क्वेश्चन नंबर मेरे प्यारे बच्चे 20, अनुलोम का विलोम बताइए बेटा। अनु, अभी मैंने पीछे एक बात बताई थी आपको इरफान अली कि अनु, अनु जहां लगा मिल जाए तो आपको एक ही शब्द याद रखना है कि आपको कोई प्रीति वाला शब्द ढूंढना है, ठीक है ना। अनुलोम का विलोम बताइए बेटा, शुलोम कभी नहीं बताना। अब प्रीति किसमें आ रहा है, अनु का विलोम मैंने प्रीति बताया था, तो प्रीति एक ही शब्द में आ रहा है ना, तो इसलिए आपको सोचने की जरूरत ही नहीं है पेपर में, पेपर के लिए तैयारी कर रहे हैं आप लोग, है ना? आप लोगों को बेटा सरकार की नाक में दम नहीं करना, आपको एक रोजगार लेना है और रोजगार लेने के लिए हमें सिर्फ वही कंसेप्ट पढ़ना है जो पेपर के लिए बहुत ज्यादा उपयोगी सिद्ध हो, ठीक है ना। तो प्यारे बच्चे ऑप्शन नंबर हमारा बी यहां पर क्या हो जाता है, लॉक हो जाता है, ठीक है। और फिर आपको एक अच्छे से पता है आरडब्ल्यू वही पढ़ाता है जो पेपर में आता है बेटा, फालतू बकवास नहीं करता, ठीक है ना, बिल्कुल याद रखना अच्छे से। क्वेश्चन नंबर मेरे प्यारे बच्चे 21 आपके सामने ये आता हुआ। बेटा प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं है, इतिहास गवाह है, पीछे 2020 की भर्ती गवाह है, एसएससी जीडी की 2030-23 वाली गवाह है, ठीक है। कितने बच्चों का सिलेक्शन है आपको अच्छे से पता है, तो पढ़िएगा अच्छे से। अपव्यय, अपव्यय होता है फालतू का खर्चा। मान लीजिए आपके पास 10 रुपए हैं और आपने 10 के 10 उड़ा दिए और दूसरे दोस्त से फिर 10 रुपए मांगे उधार और वो भी उड़ा दिए और किसी वो पैसे किसी काम के नहीं उड़े, वो फिजूल से, आप उसे क्या कहेंगे बेटा? इसका विलोम आप मितव्यय, मतलब भैया इस पैसे को बड़ा देखकर खर्च करना है, कम खर्चा करके, है ना, बिल्कुल, ताकि हम अपने जीवन में आगे कोई से प्रयोग कर सकें और हमको काम आ सके पैसा, ठीक है मेरे प्यारे बच्चे। हाँ तो बच्चों ऑप्शन नंबर आपके सामने आता है बी आर राइट, बिल्कुल ठीक है बेटा, अल्पव्यय मत बता देना, है ना। चलो क्वेश्चन नंबर 22, अतिवृष्टि, अति माने ज्यादा, वृष्टि माने वर्षा, ठीक है बेटा। तो प्यारे बच्चे जिसे आप कहते हैं अधिक वर्षा के लिए बोला जाता है, अधिक वर्षा के लिए, अधिक वर्षा के लिए बोला जाता है बेटा अतिवृष्टि, और इसका मतलब होगा फिर कम वर्षा। तो कम वर्षा वाला कौन सा विकल्प है एक बार सब चुनकर बता दीजिए जल्दी से। तो बच्चे क्या होता है, अल्पवृष्टि कभी मत कहना, लघुवृष्टि नहीं, न्यून वृष्टि नहीं। इसके लिए जो सबसे ज्यादा अच्छा आंसर होता है ऑप्शन नंबर सी बताना है, अनावृष्टि, ठीक है ना। अब तुम कहोगे भैया न्यून माने भी तो कम होता है, अल्प माने भी तो कम होता है, लघु माने भी तो थोड़ा होता है, बेटा छोटा होता है नहीं मेरे बच्चों। ऑप्शन नंबर बेटा सी राइट लगाना, वरना क्वेश्चन गलत कर देंगे आप लोग, ठीक है। देखो सारे विकल्प एकदम ऐसे ही बोल रहे हैं कि मैं भी तो हो सकता हूं, मैं भी तो हो सकता हूं, बिल्कुल, लेकिन नहीं। क्वेश्चन नंबर मेरे प्यारे बच्चे आपके सामने अनुग्रह का विलोम कौन सा है, अनुग्रह का बताइए सब प्यारे बच्चे। राम राम भी, राम राम बच्चे। बेटा गलत नहीं करना, तभी तो इस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है पेपर के लिए हमें। बताइए अनुग्रह का विलोम, चलो बताएंगे सब लोग। तो बेटा अनाग्रह, इसका विलोम अन उपसर्ग लगा करके आप बना सकते हैं अनाग्रह, ठीक है बच्चों, बिल्कुल। संग्रह विग्रह, संग्रह का भी विग्रह बना सकते हैं बेटा, ग्रहण का त्याज्य बना सकते हैं, ठीक है ना, संग्रह का भी विग्रह हो जाएगा, ठीक है बच्चों। लेकिन प्यारे बच्चे हमसे पूछा है अनुग्रह का विलोम, तो क्या होता है, ऑप्शन नंबर डी होता है विग्रह, याद रखना आप लोग, ठीक है। संग्रह माने भी इकट्ठा करना होता है, विग्रह माने बिगाड़, बेकार करना, बिगाड़ना, ठीक है ना। डी आंसर आपको लॉक करना है, बिल्कुल हो जाएगा भाई, बिल्कुल। अनिवार्य का विलोम विपरीतार्थक शब्द क्या होगा, एक बार सभी लोग बता दीजिए, सब लोग बताएंगे इसका क्वेश्चन। अनिवार्य, बताइए बेटा। बेटा एक्सपेक्टेड कट ऑफ पेपर बताता है, कोई नहीं बता सकता। बताइए, निवारणीय नहीं, अनावश्यक नहीं, आवश्यक अनावश्यक एक दूसरे के विलोम है आपस में, लेकिन बेटा इसके लिए एक सीधा सा आंसर होता है ऐच्छिक, और या फिर ऐच्छिक नहीं मिलकर के आपको क्या मिलेगा, वैकल्पिक, वैकल्पिक, ठीक है ना, क्लियर। तो प्यारे बच्चे ऑप्शन नंबर बी आपको राइट करना है, बी वाला, याद रखना प्यारे दोस्त अच्छे से। चलिए ठीक है, दोनों आंसर याद रखना, ऐच्छिक या वैकल्पिक। क्वेश्चन नंबर मेरे बच्चे 25, अनुकूल का विलोम। अच्छा फिर दोबारा से आया है ये अनुकूल का विलोम, एक बार सब लोग बता दीजिए। अच्छा वो अनुलोम का प्रतिलोम था। चलो बेटा मृत्यु नहीं कहेंगे, अमर का मृत्यु होता है मृत्यु। अमर बेटा जिसे आपको पता है कि तत्सम शब्द है तो उसके रूप में आपको तत्सम आंसर मृत्यु देना है, जीवन मृत्यु आपको नहीं बताना है ना, जीवन मरण आपको नहीं बताना है, ठीक है, याद रखना। पेपर में बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। बेटा अनुकूल का विलोम क्या लगाना है, अनु का विलोम तो एकदम मैंने बता दिया आपको, अब तो आप भूलेंगे ही नहीं, अब तो आपको पेपर में बिल्कुल टेंशन होनी नहीं चाहिए, तुरंत प्रतिकूल लगाएंगे और आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है बेटा। मनोकूल या अकूल या सकूल ये बेकार के शब्द नहीं याद रखने, अच्छे से याद रखना। सेकूल का एकूल हो सकता है, ठीक है, उल्टा। चलिए क्वेश्चन नंबर मेरे प्यारे बच्चे आपके सामने 26, आशा जीवन में प्रकाश का संचार करती है, रेखांकित शब्द का उचित विलोम शब्द बताइए, क्या होगा, बताइए प्यारे बच्चे। हाँ तो बेटा आशा, आशा का उदास नहीं भाई, आशा, अब हमारी आशा है कि हमको नौकरी मिल जाएगी, लेकिन हो सकता है निराशा हाथ लगे, तो हमें इसलिए घबराना नहीं है, मेहनत करनी है और कुछ अच्छा लगेगा। सुख दुख बेटा है ना, सुख दुख तो जीवन के दोस्त हैं, आते जाते रहते हैं, ठीक है बेटा। हताशा नहीं, हताशा नहीं, परेशान नहीं होना बेटा, निराशा, इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी होता है, आशा का विलोम निराशा, ठीक है मेरे बच्चे, क्योंकि इसमें निरुपसर्ग लग करके इसका क्या बन जाएगा, इसका प्यारे बच्चे विलोम बन जाएगा, आशा का निराशा बिल्कुल, ठीक है, वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर आमिष, आमिष होता है मांस खाने वाला, आमिष या सामिष, और इनका विलोम कौन सा होगा जो नहीं खाता मांस, उसे क्या कहेंगे आप लोग? बिल्कुल रॉबी शर्मा, बिल्कुल भाई, बिल्कुल बच्चे, वेरी गुड। तो प्यारे बच्चे आमिष या शामिष तो बेटा एक दूसरे के शब्द बिल्कुल हैं, एक दूसरे सेम होते हैं, तो कभी तो होता नहीं आमिष का सामिष, तो बिल्कुल नहीं। मांसाहारी शाकाहारी बेटा कहते भी मांस खाने वाला मांसाहारी है और साग सब्जी खाने वाला शाकाहारी है, और जो सब कुछ खाता है वो सर्वभक्षी है, सर्वाहारी है भैया, वो तो है ना। मैं लेकिन मेरे बच्चे ऑप्शन नंबर बी कहता है कि बेटा आमिष का विलोम होता है निरामिष, जो मांस नहीं खाता, मांस नहीं खाने वाला है ना बेटा, मांस नहीं खाने वाला, ठीक है बच्चों, मांस नहीं खाने वाला, ठीक है मेरे प्यारे दोस्त। तो ऑप्शन नंबर क्या लगाएंगे आप लोग, बी लगाएंगे, बिल्कुल राइट आंसर, ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर मेरे प्यारे बच्चों आपके सामने ये आ गया।
एक बेटा क्वेश्चन ये, जड़ का विलोम बहुत बार पूछा जाता है, जड़ का विलोम, है ना, जड़ का विलोम जैसे चेतन होता है, है ना बच्चों, याद रखना, बहुत बार पूछा जाता है, बहुत बार। तो सभी प्यारे बच्चे बताएंगे, हमें सभी का आदर करना चाहिए, रेखांकित का, रेखांकित शब्द का विलोम बताइए क्या होगा। सभी प्यारे बच्चे बताएंगे अच्छे से, बोलिए बच्चों। तो बेइज्जत, बेटा इज्जत का बेइज्जत कर सकते हैं आप लोग, तो इज्जत का, ठीक है ना, बिल्कुल। असमान, असम्मान, बेटा असम्मान, असम्मान तो कभी नहीं बोला जाता, सम्मान का अपमान होता है, तो बच्चों यहां पर आप अपमान का सम्मान कर सकते हैं, ठीक है ना, बिल्कुल। या बेटा मान भी हो जाता है, कभी कभी मान भी मिल जाता है, याद रखना, ठीक है। तो बेटा आदर का विलोम होता है निरादर, तो इसमें भी निरुपसर्ग लगाना, जैसे आशा का आपने बताया था, वहां पर आशा का आपने क्या बताया था, निराशा बताया था, ठीक है बेटा। तो इसी प्रकार आपने आदर का विलोम यहाँ क्या बताएंगे आप लोग प्यारे बच्चे, निरुपसर्ग लगाकर ही निरादर बता देंगे, ठीक है ना। तो इस तरह से आपको ये चीजें ध्यान रखनी है अच्छे से परीक्षा के लिए, ठीक है, वेरी गुड। तो आइए बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। आदि का विलोम क्या होगा, एक बार सब लोग आंसर कर दीजिए जल्दी से। 20 में से 20 बेटा, इसमें समझता हूं 50 में से सब बच्चों के 45 नंबर आने चाहिए आज के। बहुत ही सिंपल, बहुत ही पेपर के लिए उपयोगी क्लास है बेटा, ठीक है, बताएंगे। आदि का विलोम क्या होगा? समाप्त, भाई समाप्त का मतलब खत्म है, अंत है किसी चीज का, खत्म, अंत या आखिरी, तो क्या कहेंगे आप लोग बताइए बच्चे। तो प्यारे बच्चे आप लोग जानते हैं आदि का विलोम यहां पर क्या मिलेगा आपको, अंत मिलेगा, या प्यारे बच्चे आपको अनादि मिलेगा, लेकिन अनादि यहां पर ऑप्शन नहीं दिया है, तो ऑप्शन नंबर सी लगाएंगे आप लोग और आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है ना। ध्यान रखना कभी भी ये चीज आपको लॉक करनी है, यदि आपको अनादि नहीं दिया हुआ है तो अंत दिया हुआ होगा। और प्यारे बच्चे कभी-कभी अनंत दे देता है शब्द ऐसे, अनंत का विलोम बताइए, है ना। अनंत का विलोम भी आपको क्या बताना है प्यारे बच्चे, अंत ही बताना है, अंत ही, है ना, याद रखना। अनंत जिसकी कोई सीमा नहीं है, अंत जो लास्ट हो चुका है। <coughs> आवरण, आवरण किसे कहते हैं? एक कपड़े जो व्यक्ति पहनता है आवरण ही तो है, किसी भी पेड़ की जो छाल है वो आवरण ही तो है, और इसका आवरण का विलोम क्या होगा वो बताइए, क्या होगा बेटा? अवज्ञा नहीं, सुवर्ण नहीं, आचरण नहीं। आचरण तो कहते हैं व्यक्ति का जो व्यवहार होता है, ठीक है ना, लेकिन ऑप्शन नंबर क्या आएगा यहां पर, अनुपसर्ग लगाइएगा और बेटा इसका विकल्प उल्टा बना दीजिएगा इसका आंसर। तो प्यारे बच्चे अनावरण का विलोम होता है आवरण, ठीक है ना, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। तो यहां पर बच्चों आपको अन उपसर्ग लगा करके इसका विलोम बना है, ठीक है ना। इरफान अली बिल्कुल, राजेश, माया, सभी प्यारे बच्चे, शारिका, किरण, कुट्टी, अनु कुमारी, अनुपम, अतुल, इरफान, आकाश, सभी, शुभम, आशीष, कर्मा, अल्पना, सभी प्यारे बच्चों को बहुत बहुत सारी बधाई अच्छा आंसर देने के लिए। आविर्भाव, आविर्भाव का विलोम बताइए बेटा, आविर्भाव का। चलो सब लोग बताइए एक बार अच्छे से, आविर्भाव का विलोम क्या होगा?
आविर्भाव का विलोम। तो बेटा इसमें आविर्भाव में अन मत लगा देना वरना ये गलत हो जाएगा, विभाव मत बता देना बेटा, ठीक है। अब दो आंसर बचते हैं, अब दो क्या भैया, ये तो आविर्भाव है तो ये तो है नहीं, तिरोभाव। डी आंसर याद रखना बेटा, ऑप्शन नंबर डी होता है आविर्भाव का विलोम तिरोभाव। बहुत बार मैंने आपको रिवीजन कराया है इस शब्द का, बहुत बार मैंने आपको बताया है, तो प्यारे बच्चे याद रखना, आपको ध्यान रखना है, आविर्भाव का विलोम तिरोभाव होता है। आहूत, आहूत का मतलब बेटा जानते क्या होता है? सब लोग बताओ जल्दी से। आहूत मतलब बुलाया हुआ, और जिसको हमने नहीं बुलाया है वो व्यक्ति तुम्हारे यहाँ आ गया तो उसे आप क्या कहेंगे? अनुपसर्ग लगा करके अनाहूत कह देंगे, ठीक है। तो प्यारे बच्चे ये क्वेश्चन आपको बहुत पहले, मैं पहले साथ आ भी चुका है ये क्वेश्चन, तो बेटा वहां भी मैंने ये शब्द आपको समझाया था। तो आहूत होता है बुलाया हुआ, आहूत का मतलब है बुलाया हुआ, जिसे मतलब आपने बुलाया है। मान लीजिए आपने मुझे बुलाया तो आपने दावत में मुझे बुलाया तो मुझे आहूत किया है ना बुलाने के लिए। यदि मैं बिगड़ बुलाए आपके यहाँ पहुंच गया तो बेटा वो अनाहूत हो गया, ठीक है ना। तो प्यारे बच्चे ऑप्शन नंबर आपके सामने डी यहां पर राइट होगा, बुलाया हुआ। और भैया इसका विपरीत बिना बुलाया हुआ, ठीक है। रोहित शर्मा आउट हो गया, अच्छा भाई मेरे को नहीं पता भाई, मैंने मैच नहीं देखा अभी। उद्धत का विलोम शब्द क्या है? उद्धत का विलोम शब्द क्या है? सब लोग बताएंगे। उद्धत, उद्धत कहते हैं बड़ा ही मतलब उग्रवादी टाइप आदमी होता है, जिसे जरा तुमने छेड़ दिया ना, वो पता नहीं तुम्हें कितनी गालियां देगा, कितना तुम्हें उल्टे सीधे शब्द बोलेगा, तो उसे उद्धत व्यक्ति कहते हैं। और एक होता है बहुत शांत स्वभाव वाला, अरे आप उसे कुछ भी कह लीजिए उसे कोई मतलब नहीं होता है, अरे यार बोल दिया तो बोल दिया, छोड़ो यार क्यों बात का बतंगड़ बनाते हैं, कहते हैं ना ऐसे। तो बेटा वो बड़ा विनीत व्यक्ति होता है, बड़े शांत स्वभाव का व्यक्ति होता है, बड़ा शालीन व्यक्ति होता है वो, है ना, अच्छे विचार वाला। तो प्यारे बच्चे आप लोग उसे क्या कहेंगे? ऑप्शन नंबर बी यहां पर बोलेंगे विनीत, ठीक है ना, बिल्कुल ठीक है बेटा। अधम, अधम शब्द मिल जाए बेटा, अधम, देखो यहां पर कुछ बच्चे कंफ्यूज हो रहे थे उधम और अधम में। बेटा अधम शब्द मिल जाए तो अधम के लिए आप क्या बताएंगे? उत्तम बताएंगे, ठीक है ना, बिल्कुल। और बेटा कोमल को आप क्या कह सकते हैं? कठोर कह सकते हैं, अरे यार बड़ा कठोर व्यक्ति है, ठीक है ना, बिल्कुल। हाँ बेटा इसे ये शब्द लिखा हुआ सौम्य, सौम्य का मतलब भी बेटा क्या होता है? सौम्य का मतलब भी होता है बहुत ज्यादा सुंदर व्यवहार वाला, है ना, लेकिन यह सौम्य नहीं है, सौख्य लिखा हुआ है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा। अधम का मतलब जानते हैं क्या होता है? अधम होता है नीच व्यक्ति, अरे बड़ा नीच तुच्छ व्यक्ति है यार, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चौंतीस आपके सामने ये आ गया। सब लोग बताएंगे उल्टे अर्थ वाले शब्द का, उल्टे अर्थ वाला शब्द लिखिए। नया, अरे भैया मेरे पास ये नया पेन है, मेरा पेन नया है, अरे नहीं यार तुम्हारे पास तो पुराना है, तुमने कल लिया था, झूठ बोल रहे हो, है ना। तो बच्चों इसका तो आंसर आप क्या बता देंगे, पुराना, है ना बेटा, बिल्कुल। और प्यारे बच्चे <clears throat> ताजा, ताजा, तुम जैसे सपोज करो आपने रात का बना हुआ खाना नहीं खाया, आपने सुबह अर्ली मॉर्निंग जो मम्मी ने खाना बनाया वो खाया, तुम कहोगे ताजा खाना खाया है सर मैंने तो, या फल मैंने ताजा पेड़ से तोड़कर खाया है, और कोई पेड़ से टूटा हुआ फल रखा है उसे बासा बोलते हैं बेटा, बासा, है ना, बासा। तो ये आपको अच्छे से पता होगी, तो व्यवहारिक चीजें हैं। स्वच्छ, स्वच्छ होता है साफ, और गंदा है तो मलिन है यार, है ना, बिल्कुल मलिन, ठीक है बेटा। इस तरह से आपको ये चीजें याद रखनी है। और फीका नहीं है सर, मीठा है, फीका नहीं है सर, मेरा तो, मेरा जो सेब है मीठा है, एप्पल है ना, फीका नहीं है सर, मीठा है। मान लीजिए चाय कोई फीकी पीता है, कोई मीठी पीता है, तो ये तो आप जानते हैं, ठीक है बेटा। हाँ, ताजा बासा है बेटा, बासी भी बोलते हैं, अरे बासी खाना है यार, रात का मैं नहीं खाऊंगा इसे, ठीक है, वेरी गुड। ताजी रोटी खाया है, बहुत बढ़िया। चलो, रोटी खाया नहीं है बेटा, रोटी खाई है, ठीक है। रोटी स्त्रीलिंग शब्द है, भोजन होता तो खाया जाता। तो उपजाऊ का विलोम बताइए बेटा, उपजाऊ, उपजाऊ कौन सी भूमि होती है इसमें पैदावार होती है, वो उपजाऊ है, और जिसमें पैदावार नहीं होती वो क्या है बेटा, सब लोग बताएंगे। सिंचित नहीं, खाद, अरे भैया खाद क्या मैं यहाँ पर डाई यूरिया मारने आया हूं खेत में, नहीं ना। तना नहीं बेटा, बंजर, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट होता है सर, बंजर है, अनुपजाऊ है, कुछ भी पैदा नहीं होता इस, इस भूमि में, ये भूमि तो हमारा कुछ नहीं फायदा इस भूमि से, ये तो बेकार की हमारी भूमि का नाम की भूमि है हमारी, ठीक है, बिल्कुल। अच्छा का बेटा बुरा होता है ना। एक बच्चा कह रहा है सर जी अच्छा का क्या होगा बेटा, अच्छा, अरे यार मेरा तो ये जो पेन है बड़ा अच्छा है, अरे नहीं भाई तुम्हारा तो बहुत बुरा पेन है यार, कभी अच्छा नहीं चलता ये तो, है ना। इस तरह से आपको ध्यान रखना है, ठीक है बेटा, बिल्कुल। तो प्यारे बच्चे उत्थान का विलोम बताएंगे सब लोग मुझे, क्या होगा उत्थान। उत्थान होता है किसी चीज का निर्माण करना और किसी चीज को ध्वस्त करना, किसी चीज को मिटाना, तो उसका मतलब सीधा होता है बेटा किसी का पतन करना। अरे भैया उसका पतन कर दिया उसने, है ना। तो प्यारे बच्चे प्रस्थान नहीं है, प्रस्थान तो जाना है, ठीक है ना। विस्थापन नहीं है, अनुत्थान नहीं है, ठीक है ना। उत्थान का विलोम होता है किसी चीज का निर्माण करना, और बच्चों उसका विलोम होता है किसी चीज को पतन करना, किसी चीज को मिटा देना, बिल्कुल, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी आपको लॉक करना है प्यारे बच्चों, गलत विकल्प की तरफ ध्यान देना ही नहीं है, याद रखेंगे आप लोग। क्वेश्चन नंबर चलिए।
उपत्यका, उपत्यका का विलोम पूछा है बेटा, बताएंगे क्या होगा। उपत्यका, उपत्यका जानते हैं, पर्वत के नीचे की समतल भूमि और ऊपर की जो होती है उसे अधित्यका कहते हैं ना। तो प्यारे बच्चे बताएंगे पर्वत, पर्वत का विलोम बताएंगे क्या होता है बेटा, घाटी होता है। पर्वत का विलोम घाटी है ना। और प्यारे बच्चे ठीक है ना, और बच्चों उपत्यका का विलोम अधित्यका, ठीक है बच्चों, ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट हो जाएगा। ठीक है, सर्जन का विसर्जन कर देंगे, ठीक है बेटा, या पुनरुत्थान कह देंगे, पुनरुत्थान, ठीक है ना। तो प्यारे बच्चे ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर मेरे बच्चे उन्मूलन, उन्मूलन का विलोम क्या होता है? उन्मूलन, उन्मूलन का विलोम होता है उखाड़ फेंकना। इस तुमने पौधा है और पौधे को तुमने पकड़ा, उसके तने को उखाड़ कर फेंक दिया, तो बेटा आपने उसका उन्मूलन किया है। और तुम कोई नया पौधा लाए और आपने उसको एक गच्छे गमले में लगाया, उसमें खाद दिया है, जो पानी डाला, तो बेटा आपने उसका रोपण किया, ठीक है। तो, तो प्यारे बच्चे आंसर नंबर आमूलन नहीं, निमीलन नहीं, समूलन नहीं, ऑप्शन नंबर डी बेटा आप बताएंगे रोपण। क्या बताएंगे? रोपण करना। तो उन्मूलन का विलोम होता है बोना या रोपण करना। क्वेश्चन नंबर उनतालीस प्यारे बच्चे, उत्कर्ष का विलोम बताइए प्यारे दोस्त क्या होगा? उत्कर्ष शब्द का विलोम क्या होता है? सभी प्यारे बच्चे बताएंगे बेटा, जल्दी से बताइएगा। हाँ <clears throat> तो प्यारे बच्चे उत्कर्ष का विलोम क्या हो जाएगा? एकर्ष हो जाएगा, अनुत्कर्ष हो जाएगा प्यारे बच्चे या बच्ची आकर्ष हो जाएगा? नहीं, अपकर्ष। उत्कर्ष का विलोम होता है बेटा अपकर्ष। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। चंचल वर्मा, कॉमेडी, जानवी, फरीदा, हाँ, सिंघानिया, दलीप, अमन, बहुत सुंदर क्वेश्चन प्यारे बच्चे, बहुत अच्छा आंसर। सभी प्यारे दोस्त मेहनत करिएगा बहुत बढ़िया से। उपकार का विलोम बताएंगे बेटा, उपकार। उपकार क्या होता है? उपकार वो होता है, मान लीजिए आपने किसी, आपकी किसी ने बुरे वक्त में सहायता कर दी तो वो आपके ऊपर उपकार किया गया, ठीक है। और आप मान लीजिए आपके ऊपर उपकार ना करके और आपने उसके साथ फिर क्या किया, उसका ना कभी आपने भलमनसाई मानी, ना उसका आपने कभी एहसान माना, तो आप तो क्या हुए, उपकार ही नहीं है, आप उपकार नहीं मान रहे, आप तो ये अपकार कर रहे हैं दुनिया भर का, ठीक है। तो प्यारे बच्चे विकार नहीं, अनुपकार नहीं, प्यारे बच्चे उपकार का विलोम होता है अपकार, ठीक है। उसने आपके साथ अच्छा भला किया, आपके ऊपर उपकार किया, लेकिन आप तो उस पर अत्याचार कर रहे हैं, आप तो अपकार कर रहे हैं भैया, है ना। तो प्यारे बच्चे आपका आंसर नंबर सी हो जाएगा राइट। तिरस्कार या बेटा सम्मान नहीं है ना। तिरस्कार होता है किसी को अपने यहाँ आने पर तिरस्कार करना, उसका अपमान करना, है ना, उसको दंड देना। चलिए क्वेश्चन नंबर बच्चों इकतालीस, उत्तरायण का विलोम बताइए बेटा क्या होगा। उत्तरायण, जैसे आप क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज जानते हैं, अच्छे से पढ़ते हैं तो सब लोग समझते हैं, तो बताइए बेटा पुरायण, पुर, पुरातन, पुरातन का विलोम बेटा नूतन होता है, है ना। नूतन माने नया, पुरातन माने पुराना, नूतन, है ना, पूछ लिया जाता है कभी। <coughs> नारायण नहीं, तो बेटा एक ही आंसर बचता है यहां पर, तो प्यारे बच्चे ऑप्शन नंबर सी होता है आपका उत्तरायण का दक्षिणायन, ठीक है ना, वेरी गुड। तो ऑप्शन नंबर सी लगाइएगा राइट यहां पर और आगे बढ़ जाइएगा। क्वेश्चन नंबर प्यारे दोस्त आपके सामने आता है बयालीस, ऋजुता, ऋजुता, ठीक है, और उसमें फिर उसका होता है बेटा ऋजुता मतलब सीधापन, है ना, और उसके लिए विलोम आप क्या बताएंगे, तिरछापन जो होता है एक प्रकार से, है ना। तो बताइए क्या कहेंगे बेटा, टेढ़ापन कहोगे, वक्रता कहोगे, बांकापन कहोगे या तिरछापन कहोगे। अब तुम कहोगे कि भैया आंसर तो सारे ही सेम से दिए हुए हैं, अब इसमें लगाएं कौन से को, क्योंकि भाई हमें ये बात ध्यान रखनी है, क्योंकि उसने हमसे ऋजुता, है ना, उसने हमसे हम क्वेश्चन जो किया है वो क्वेश्चन किया है तत्सम में, संस्कृत रूपी शब्द किया है, संस्कृत में भाषा में किया है, तो हमको उसका आंसर भी उसी प्रकार देना है। तो बेटा टेढ़ापन नहीं कहेंगे, जैसे उसका पन होता है सीधापन, तो उसका विलोम सीधा का टेढ़ा ही होता है, सीधी सी बात है। लेकिन बेटा उसने ऋजुता बोला है तो उसके लिए आंसर हमको वक्रता लगाना है बेटा। इसी प्रकार आपको एक बात और बता देता हूं, कभी कभी रिजु दे देता है, रिजु का विलोम, तो प्यारे बच्चे याद रखना वक्र बता देना है ना। इस प्रकार आपको ध्यान रखना है अच्छे से बेटा, बांकापन या तिरछापन मत कह देना, गलत हो जाएगा आपका आंसर। क्वेश्चन नंबर प्यारे बच्चे तैतालीस, कृत्रिम शब्द का विलोम अर्थ, विलोमनार्थी शब्द बताएं क्या होता है। हाँ लैंड बीटी प्रणाम गुरुजी, प्रणाम भाई प्रणाम, ठीक है। तो प्यारे बच्चे आप जैसे जानते हैं कृत्रिम, कृत्रिम का मतलब होता है बनावटी, कृत्रिम का मतलब होता है बेटा बनावटी, ठीक है, बनावटी, बनावटी समझे तो जो चीज आपने उसकी किसी नकल की है किसी चीज की। मान लीजिए पेन है, ये प्राकृतिक पेन है, कुदरत ने ही ऐसा बनाया है, और आपने इसकी नकल करके दूसरा बनाने की तैयारी कर दी, तो बेटा आपने उसकी बनावटी रूप, इसका जो नकली काम, नकली रूप दिया इसको, है ना, तो याद रखिए। तो प्यारे बच्चे इसके लिए ऑप्शन आ जाता है बेटा प्राकृतिक। क्या हो जाएगा आंसर नंबर ए हो जाएगा प्राकृतिक। बेटा स्वनिर्मित या स्वाभाविक या स्वचालित मत बता देना, वरना आंसर गलत हो जाएगा आपका और एग्जामिनर नंबर कट कर देगा वहीं से, ठीक है। वेरी गुड, समझ में आई बात, बहुत बढ़िया। तो बेटा प्राकृतिक चीज होती है नेचुरल और कृत्रिम होती है अप्राकृतिक, मतलब जो बनाई हुई है, हमने खुद मानव ने उस भगवान की नकल की है, ठीक है। अब तुम जैसे एक बात समझो, कंप्यूटर है भाई, मानव कुदरत ने तो इंसान बनाया, प्रकृति में तो इंसान आया, लेकिन इंसान ने उसको एक बहुत तेज दिमाग वाला कंप्यूटर बनाया, रोबोट बना दिया, तो कृत्रिम रूप ही तो दिया उसको कि बहुत फुर्ती से काम करेगा। जैसे रोबोट तुमने देखा होगा असलाह भी चलाते हैं आज के टाइम में, कंप्यूटर भी चला रहे हैं, बहुत सारी चीज चलाते हैं। रोबोट पिक्चर में आपने देखा होगा कि उसको प्यार ही करने लगता है, अपने जो उसके गुरु की जो वो प्रेमिका होती है उससे ही प्यार मानने लगता है ना, उसे दोनों के बीच में लगाव हो जाता है। तो ये चीज आप समझ सकते हैं। आइएगा, चिंकी चिंकी नाम होता है, पिक्चर में देख भी लेना, ये चीज आपको एग्जाम्पल के रूप में मिल जाएगी। तो बेटा कृतज्ञ का विलोम, कृतज्ञ उसे बोलते हैं एहसान मानने वाला। कृतज्ञ कौन होता है बेटा? एहसान मानने वाला, एहसान मानने वाला, ठीक है, मानने वाला होता है। और जो नहीं मानता है उसे प्यारे बच्चे क्या कहते हैं? उसे मेरे बच्चे कृतघ्न कहा जाता है, कृतघ्न। तो ऑप्शन नंबर आपका जो हो जाएगा सी यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। और बेटा वर्तनी भी आ जाती है कभी कृतघ्न की लिखने के लिए, तो याद रखना इसी प्रकार आपको ध्यान रखनी है वर्तनी भी, भी, क्योंकि एसएससी जीडी में पीछे नहीं, पीछे हमारा सीआईएसएफ का एक पेपर हुआ था, उसमें क्वेश्चन पूछ लिया गया था, ठीक है, बिल्कुल। चलो तो बेटा जड़ का विलोम मैंने अभी आपको बताया ही था, चेतन होता है ना, और कभी-कभी चेतन का अचेतन भी दे देता है एग्जामिनर, तो याद रखना जड़ ना दे तो, है ना, बिल्कुल। <clears throat> और संवेदनशील का असंवेद, ए लगा करके आप इसका विलोम बना देंगे। चलिएगा क्वेश्चन नंबर आता है बेटा गुप्त। गुप्त होती है वह बात जो सबके सामने नहीं होती, रहस्यमय होती है, उसे गुप्त बात कहते हैं। अरे यार ये गुप्त मामला है, है ना। और जो सबके सामने है भैया वो तो प्रकट हो गया। मान लीजिए भगवान है या ऊपर वाला है, तो वो किसी ने देखा है, वो तो गुप्त है, किसी को दिखता ही नहीं है। और भैया जो सबके सामने स्पष्ट है वो तो प्रकट है। तो बेटा मुक्त नहीं, भुक्त नहीं, प्रकट नहीं, सो हाँ सॉरी प्रकट इसका आंसर हो जाएगा, लिप्त नहीं, ठीक है ना। तो क्या बोलेंगे आप उसे? प्रकट, सबके सामने एकदम साक्षात आ जाना, ठीक है बच्चों। तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा, वेरी गुड, ठीक है मेरे प्यारे दोस्त। बेटा मुक्त नहीं, मुक्त नहीं, मुक्त तो का तो आजाद हो जाएगा, है ना, मुक्त है बिल्कुल। मुक्त का तो आप कहें तो मैं कहूं यार मुक्त हो गया वो उस चीज से, है ना। वो मुक्त को तो आप ग्रस्त कह सकते हैं, मुक्त को तो आप क्या बोलेंगे बेटा? ग्रस्त कह सकते हैं, ग्रस्त। अरे भैया वो किसी बीमारी से ग्रस्त है, अरे नहीं सर वो इस चीज से मुक्त है, फ्री है, ऐसे। क्वेश्चन नंबर 46 बेटा सब लोग बताइए प्यारे बच्चे, सो क्वेश्चन का अर्थ निकालिए, क्वेश्चन का शब्द के ऊपर जाइएगा, शब्द को सोचिएगा ये क्या बोल रहा है, आखिर इसका क्या आंसर हमें देना है। और बेटा ये क्वेश्चन जो मैं करा रहा हूं ना, पेपर में देख लेना, ऐसे ही यूं का यूं ही क्वेश्चन मिलना है आपको। चिरंतन का विलोम बताइए बच्चे, चिरंतन का विलोम क्या होता है? चिरंतन, ठीक है, बताइए बच्चे। तो बेटा शाश्वत होता है, सनातन होता है, अविच्छिन्न होता है या नश्वर होता है? चिरंतन का विलोम आपको सीधी सी बात है, अच्छे से याद रखना है प्यारे बच्चे। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा बेटा? ऑप्शन नंबर डी नश्वर, ठीक है ना। चिरंतन का विलोम क्या हो जाएगा बेटा? नश्वर, ठीक है ना। हाँ, और शाश्वत का भी बेटा नश्वर ही होता है, याद रखना, कभी पूछ लिया जाए, है ना, बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर बेटा चोर, चोर का, चोर का विपरीतार्थक शब्द बताइए बेटा क्या है, मतलब उल्टा विलोम क्या है? चोर, ठीक है, चोरी छिपे नहीं, सीना जोरी नहीं, दो आंसर होते हैं, दोनों में से बता दीजिए जल्दी से।
सब लोगों का आंसर बताएंगे, फिर बेटा आपकी दूसरी क्लास स्टार्ट होगी, तो फिर आप जो राहुल सर आपके लिए वो कराते हैं शायद एसएससी जीडी का जो है ना मॉक सॉल्यूशन कराते हैं, उसमें आपको जाना है, थोड़ा पानी पीने के लिए समय मिल जाएगा, जल्दी से बताइएगा। तो प्यारे बच्चे क्या होगा वो? साह, है ना। या प्यारे बच्चे इसको आप पुलिस भी यहां पर मिल जाए तो याद रखना एक पेपर में पुलिस भी बोल दिया था कि चोर का विलोम पुलिस हो जाएगा, है ना, इस तरह से। ठीक है मेरे बच्चे, यथार्थ का विलोम क्या होता है सर? यथार्थ का विलोम होता है बेटा कल्पित, कल्पित जिसे हम कल्पना करते हैं सिर्फ। यथार्थ जो बिल्कुल स्पष्ट है, जैसा दिखता है वैसा है, कल्पना बिल्कुल सोची जा रही है, कल्पित है वो। तो option number C. Question number बेटा देखो, अरे वाह ये शब्द आ ही गया आखिर, मैंने इसको सोचा। हाँ, साधु का बेटा है साधु हो जाएगा, और महिला की तरफ जाएंगे लिंग बदलेंगे तो साध्वी कह देंगे, ठीक है, क्योंकि विलोम लिंग के अनुसार भी तो बदल जाती थी, दादा का दादी, चाचा का चाची, है ना, मम्मी का पापा, भाई का बहन, ऐसे। तो बेटा जल, जल का तो आपको पता है मेरे बच्चे क्या होता है, अग्नि होता है, ठीक है ना बच्चे। मूर्ख विद्वान हो जाएगा एक दूसरे का विलोम, मूर्ख का बेटा पंडित भी होता है, ठीक है ना, मूर्ख का विलोम पंडित भी होता है। और मेरे बच्चे जड़ का विलोम हो जाएगा चेतन। ये क्वेश्चन बहुत बार एसएससी जीडी 2018 में, एसएससी जीडी 2018, 2020, 2023 और 2024 वाले पेपर में भी मैं कहता हूं आएगा ही आएगा, ये भी मेरा वादा है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है मेरे बच्चे। तो ऑप्शन नंबर डी लगाएंगे आप लोग, right answer, very good. Question number आता है बेटा जंगम। जंगम होता है जो भागा फिरता है। अरे यार जंगम है, कभी यहां कभी वहां, कभी इधर कभी उधर, कुछ नहीं पता इस व्यक्ति का, जंगम आदमी है यार ये तो, है ना। लेकिन मेरे बच्चे जो चीज स्थावर होती है, एक चीज स्थायी होती है कि भाई ये तो जैसे यहां पर ये चीज रख दी ना, ये यहीं पर रहेगी, तो स्थावर है, ठीक है। और जंगम जो भागी फिरती है, ठीक है मेरे दोस्त। तो ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बेटा राइट, ठीक है ना। अगम का सगम, दुर्गम का सुगम, ठीक है ना, इस तरह से बता देंगे आप लोग। चंचल का बेटा, चंचल का स्थिर हो जाएगा, चंचल का क्या बताएंगे आप लोग, कभी पूछ लिया जाए तो स्थिर हो जाएगा, ठीक है ना। तो प्यारे बच्चे ऑप्शन नंबर सी आपका यहां पर राइट होता है, वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर होता है बेटा तिमिर। तिमिर बोला जाता है मेरे बच्चे अंधेरे को। किसको कहते हैं तिमिर? अंधेरे को बोलते हैं बेटा, अंधेरे को, है ना, तिमिर बोलते हैं बेटा अंधेरे को। अब अंधेरे का तो भैया उजाला होता है, लेकिन प्यारे दोस्त यहां पर पूछा गया है तिमिर का विलोम, अब यहां तो कोई अंधेरा दि, उजाला दिया नहीं है। अब तुम्हें एक आंसर पता होना चाहिए, ठीक है, वो क्या पता होना चाहिए कि भैया आलोक का मतलब यहां पर उजाला ही होता है। यदि आपने इस पर्यायवाची अच्छे से पढ़े हैं, आलोक, प्रकाश, उजाला, तो आप बता सकते हैं, ठीक है ना, बिल्कुल ठीक है ना। तो प्यारे दोस्त आंसर नंबर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट। क्या मेरे दोस्त? आलोक, वेरी गुड।
क्वेश्चन नंबर अच्छा पचास हो गए, वेरी गुड। तो आज की क्लास का बेटा ये क्वेश्चन है आपके लिए, गृह कार्य क्वेश्चन है, होमवर्क क्वेश्चन है। तो सभी प्यारे दोस्त एक बार मुझे जरूर बताना, ठीक है। इतने आपको थोड़ा समय भी मिल जाएगा पानी पीकर, लेकिन क्लास जाने से पहले एक बार क्लास को लाइक व शेयर जरूर करना और मुझे अपना अपना रिजल्ट जरूर बता के जाना। इतने क्लास से जाओगे तो ऐसा लगेगा कि दिल तोड़ के जा रहे हो यार, है ना। बिल्कुल <clears throat> बेटा थोड़ा मेरा अभी खुलकर पूरी तरह मैं व्यक्त नहीं हो पा रहा हूँ, अपने आप को नहीं आपके सामने व्यक्त कर पा रहा हूँ, क्योंकि मेरी तबीयत थोड़ी सही नहीं है इस वजह से, वरना मैं मेरे को एकदम सुस्त पढ़ाना मज़ा नहीं आता कभी भी, मुझे थोड़ा इमोशनल से जुड़कर मज़ा नहीं आता, मुझे मस्ती में पढ़ाने से, कूद के पढ़ाने में मज़ा आता है बहुत अच्छे से, ठीक है। तो शुभ का विलोम बचाना है बेटा कमेंट बॉक्स के माध्यम से, तो जल्दी से एक बार सब लोग अपना अपना रिजल्ट बता दीजिएगा। पैंतीस तीस, वेरी गुड बेटा। जिनके पैंतीस तीस आ रहे हैं ना, वो ये मत सोचना कि आप लोग कमजोर हैं, ठीक है, वो इसलिए आ रहे हैं। और बेटा नंबर जो बच्चे कम बता रहे हैं वो अपना राज्य भी लिखना, अपने स्टेट को भी लिखना, ताकि मैं ये पता बता सकूं कि आपके नंबर कम नहीं है, आप इस राज्य से, आप हिंदी भाषी राज्य से जुड़े हुए नहीं है। जो बच्चा हिंदी भाषी राज्य से जुड़ा हुआ है वो ज़्यादा अच्छे से कर पाता है। आप इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि आप हिंदी भाषी राज्य से कम जुड़े हुए हैं, आप हिंदी बोलते नहीं है इसलिए। लेकिन ये टेंशन मत लेना कि आप लोग हिंदी से अभी बहुत दूर हैं, बहुत जल्दी उसके पास आ जाएंगे और उसे अच्छे से समझने लग जाएंगे प्यारे दोस्त, है ना। बिल्कुल। तो चलिए प्यारे बच्चों, जय हिंद, सभी को मेरा नमस्ते, सभी को मेरा बहुत बहुत सारा प्यार। और प्यारे बच्चे ये भी बताना क्लास कैसी लगी और अभी क्या सुधार करना चाहिए मुझे आपके लिए, वो भी आप मुझे अपनी राय देंगे सभी प्यारे बच्चे। तो सबको मेरा बहुत सारा प्रणाम, नमस्ते, जय हिंद।